नमस्कार, Jyotish ek divya prakash channel में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे वृश्चिक राशि के बारे में। वृश्चिक राशि स्थिर एवं जल तत्व राशि है। इस राशि का स्वामी मंगल ग्रह होता है। इस राशि वाले लोग आदर्शवादी होते हैं। वृश्चिक राशि के लोग स्वभाव से दृढ़ होते हैं। उन्हें गुस्सा बहुत जल्दी आता है। इस राशि के लोग बातचीत में स्पष्टवादी होते हैं और दूसरों से जल्दी बदला लेते हैं। ज़्यादा गुस्सा आने के कारण ऐसे जातक अपना नुकसान कर लेते हैं। इन जातकों को अपने गुस्से पर नियंत्रण करने की बहुत आवश्यकता होती है। इन जातकों की इच्छा शक्ति बहुत मजबूत होती है। यह एक दूसरे से बहुत जल्दी घुल मिल जाते हैं। इन जातकों को खाने पीने का बड़ा ही शौक होता है। दोस्तों, इस राशि का स्वामी मंगल ग्रह होता है। साथ ही वृश्चिक राशि के लिए शुभ ग्रह सूर्य, चंद्रमा और बृहस्पति होते हैं। अशुभ ग्रह की बात करें तो बुध और शुक्र इन जातकों के लिए अशुभ रहता है। वृश्चिक राशि के लिए भाग्यशाली अंकों की बात करें तो तीन, नौ और चार यह अंक वृश्चिक राशि वाले जातकों के लिए बड़े ही भाग्यशाली रहते हैं। भाग्यशाली दिन की बात करें तो रविवार, सोमवार, मंगलवार, शुक्रवार और वीरवार इन जातकों के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। दूसरी ओर यदि हम भाग्यशाली रत्न की बात करते हैं तो इन जातकों के लिए पुखराज, लाल मूंगा बहुत ही शुभ रहता है। दोस्तों, वृश्चिक राशि वाले जातकों के लिए भाग्यशाली रंग पीला, लाल, नारंगी और क्रीम होता है। इन जातकों को नीला, हरा और सफ़ेद रंग का त्याग करना चाहिए।
दोस्तों, वृश्चिक राशि वाले जातक मंगलवार का उपवास करके अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं। दोस्तों, वृश्चिक राशि वाले जातक निम्न कार्य क्षेत्र को चुनकर अपने आजीविका का निर्माण करते हैं, जैसे कला, सरकारी और कूटनीति, सेना में नौकरी, बंदरगाह, स्टोर, न्यायालय, वकील, औषधि निर्माण संबंधी कार्य, रसायन शास्त्री, शल्य चिकित्सक, सैनिक, पुलिस, शोध वैज्ञानिक, खोज करना, अनाज का व्यापार करना, लोहे से संबंधित कार्य करना और नर्स तथा डॉक्टर के रूप में कार्य करके अपनी आजीविका चलाते हैं। वृश्चिक राशि वाले जातकों को निम्न रोग होने की संभावनाएँ रहती है, जैसे अल्सर, संक्रमण, पथरी, मूत्राशय संबंधी बीमारियाँ, यौन रोग, पीठ का दर्द, रक्त संबंधी विकार, दिल से संबंधित समस्याएँ, हर्निया, वायु विकार, गले की संबंधी परेशानियाँ आदि रोग होने की संभावनाएँ रहती है। दोस्तों, वृश्चिक राशि वाले शांत और चुप रहने वाले जातक होते हैं, लेकिन जब इन्हें कोई गुस्सा दिला देता है तो यह अपना आपा खो देते हैं। इनमें इच्छा शक्ति प्रबल होती है। यह अपनी जिद को पूरा करते हैं तथा दूसरों के समझाने पर भी नहीं समझते हैं। इन जातकों का स्वभाव बड़ा ही कड़वा होता है। यह परिश्रमी, आत्मविश्वासी, झगड़ालू होते हैं। इन जातकों में बदला लेने की भावना प्रबल होती है। यह शांत एवं चुप रहने वाले होते हैं, परंतु गुस्सा दिलाने पर यह अपना आपा खो देते हैं। दोस्तों, वृश्चिक राशि वाले जातक अपने स्वार्थ को पूरा करने के लिए दूसरों का हित नहीं देखते हैं। ऐसे लोग दूसरों के भेद को जानकर लाभ उठाने वाले होते हैं। इन राशि वाले लोगों के पास धन की कमी नहीं होती है।
यह स्वतंत्र विचारों वाले व्यक्ति होते हैं। इनका व्यक्तित्व बड़ा ही प्रभावी होता है। इन जातकों को दूसरों की मदद करना बहुत अच्छा लगता है। इन लोगों में सहन शक्ति और गजब का धैर्य होता है। यह हर चीज को अपने नियंत्रण में रखने की आदत होती है। हर काम को पूरी प्लानिंग के साथ करते हैं। दूसरे आपके बारे में क्या सोच रहे हैं इसकी परवाह बिल्कुल भी नहीं करते हैं। वृश्चिक राशि वाले जातकों को लग्जरी लाइफ जीना बहुत पसंद होता है। इन जातकों को खाने पीने का बड़ा शौक होता है। साथ ही ऐसे जातक धन एकत्र करने में भी अपनी रुचि दिखाते हैं। इनके विचार अन्य लोगों से हटकर होते हैं, जिससे घर और रिश्तेदारों के बीच विरोध होता है। लाइफ में ये जातक रिस्क नहीं लेना चाहते। जीवन में ऐसे जातक सभी का भला करने का काम करते हैं, फिर भी इन्हें ताने सुनने को मिलता है। इनके द्वारा जो भी प्रयास और कार्य किया जाता है उस कार्य का उन्हें जश नहीं मिलता है। दोस्तों, स्पष्टवादी स्वभाव होने के कारण वृश्चिक राशि वाले जातक दूसरों लोगों के मुंह पर बुराई कर देते हैं, जिससे लोग इन्हें पसंद नहीं करते हैं। इन जातकों को बार-बार परिवर्तन करना बिल्कुल भी पसंद नहीं होता है। वृश्चिक राशि में शुक्र और मंगल की युति गुप्त प्रेम संबंधों को दर्शाती है। साथ ही वृश्चिक राशि में शनि और राहु की यदि युक्ति हो तो ऐसा जातक शारीरिक रूप से कमजोर होता है। अगली जानकारी के लिए जुड़े रहे मेरे चैनल Jyotish ek divya prakash से। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा।